नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मिस्कू न्यूज़ में। दोस्तों, बात करने वाला हूं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के संबंध में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया है पीसीएस परीक्षा के संबंध में। तो उस नोटिस के बारे में बात करने वाला हूं और मैं बात करूंगा कि उस परीक्षा में कुल कितने पद हैं और कौन-कौन सी वैकेंसी के कुल कितने पद हैं, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती के संबंध में या परिणाम के संबंध में कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, नोटिस है ये 18 जनवरी, आज का ये नोटिस है और ये नोटिस है पीसीएस 2019 के साक्षात्कार के संबंध में। जी हाँ दोस्तों, पीसीएस 2019 के साक्षात्कार का पूरा शेड्यूल उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने जारी कर दिया है। पहले बात कर लेते हैं इसके बारे में। दोस्तों, 28 जनवरी से इसके साक्षात्कार शुरू हैं और ये रोल नंबर दिए हुए हैं। रोल नंबर वाइज साक्षात्कार ये होगा, प्रथम सत्र में होगा सुबह 9 बजे से और द्वितीय सत्र में होगा दोपहर 1 बजे से। ठीक है, इस रोल नंबर से इस रोल नंबर तक के बच्चों का 28 जनवरी को है प्रथम सत्र में, और बाकी इस रोल नंबर से इस नंबर तक है 28 जनवरी को ही द्वितीय सत्र में। इसी बात का ये पूरा नोटिस दिया हुआ है, 29 जनवरी, 30 जनवरी, 1, 2, 3 और 4 फरवरी। ठीक है, और 4 फरवरी को पीसीएस 2019 के जो साक्षात्कार हैं वो खत्म हो जाएंगे। दोस्तों, ये तो खबर हो गई साक्षात्कार के शेड्यूल के संबंध में। दोस्तों, अब बात कर लेता हूं मैं जो है इसमें जो पोस्ट हैं। दोस्तों, इसमें जो मुख्य चीज़ है वो ये है कि जो जित-, इसमें कुल जितनी पोस्ट हैं उन पोस्ट का जो आपको प्रेफरेंस सीट भर के ले जानी है, तो उस प्रेफरेंस सीट के बारे में आपको पूरी जानकारी मैं देने वाला हूं। दोस्तों, जितने भी इसमें पीसीएस मुख्य, अ, पीसीएस 2019 की जो परीक्षा में कुल जितने पद थे उन पदों का ये प्रेफरेंस ऑर्डर दिया हुआ है और उसमें कुल जो, अ, किसमें कितनी वैकेंसी है ये सब कुछ इसमें रिकॉर्ड दिया हुआ है और इसी के आधार पर और अपनी जो आपकी क्वालिफिकेशन है उसके आधार पर इसमें आप पोस्ट को प्रेफरेंस दे सकते हैं। दोस्तों, जो पहला पद है वो है इसमें डिप्टी कलेक्टर का। ठीक है, इसमें सामान्य स्नातक थी और इसमें कुल पद हैं 46। नंबर 2 पर है कार्य अधिकारी पंचायती राज। ठीक है, ये भी 5400 ग्रेड पे की जॉब है और ये भी 5400 ग्रेड पे की जॉब है। इसमें भी सामान्य स्नातक है और ये इसमें कुल 8 पद हैं। तीसरा जो पोस्ट है वो होता है सहायक आयुक्त उद्योग सूक्ष्म एवं मध्यम अनुभाग। ठीक है, इसमें भी 5400 ग्रेड पे की पोस्ट है और ये भी लेवल 10 की पोस्ट है। ठीक है, इसमें भी सामान्य स्नातक मांगा गया है और इसमें कुल पद हैं 19।
चौथे नंबर पर जो पद दिया हुआ है वो है जिला पिछड़ा वर्ग कल्याण अधिकारी, ठीक है। इसमें जो है आपका अड़तालीस सौ ग्रेड पे की ये पोस्ट है और लेवल आठ की पोस्ट है और ये इसमें क्वालिफिकेशन है और कुल पद रखे हैं इसमें एक। पाँचवें नंबर पर है दोस्तों खंड विकास अधिकारी, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं बीडीओ। बहुत अच्छी पोस्ट है, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, सामान्य स्नातक क्वालिफिकेशन है इसमें और इसमें कुल पद चौंतीस हैं। दोस्तों ये बातें जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो आने वाले टाइम में जो बच्चे पीसीएस की परीक्षा देने वाले हैं, जो बच्चे 2021 में पीसीएस की परीक्षा देने वाले हैं, उनके लिए बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो है, जिससे उनको काफ़ी जानकारी उस परीक्षा के बारे में मिल जाएगी, ठीक है। छठे नंबर पर जो पोस्ट है वो दे रखी है सहायक जिला रोजगार सहायता अधिकारी, ठीक है। इसमें छियालीस सौ ग्रेड पे की ये पोस्ट है और इसमें कुल आठ पद हैं। सातवें नंबर पर है जिला दिव्यांगजन सशक्तिकरण अधिकारी, लेवल आठ की पोस्ट है ये। दोस्तों लेवल आठ का मतलब अड़तालीस सौ ग्रेड पे होता है और इसमें कुल पाँच पद हैं, ठीक है। दोस्तों एक बात मैं आपको और बता दूं, अगर आपको इसके बारे में कोई भी जानकारी अलग से लेनी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं आप, ठीक है। अच्छा, नंबर आठ पर आती है उप निबंधक की पोस्ट, ये चौवन सौ ग्रेड पे की जॉब है और इसमें कुल एक पद है। नौवें नंबर पर आता है आपका सहायक श्रमायुक्त, ठीक है, चौवन सौ ग्रेड पे है और ये आपका क्वालिफिकेशन है और पांच इसमें पद हैं। नंबर दस पे आती है श्रम प्रवर्तन अधिकारी, श्रम विभाग, छियालीस सौ ग्रेड पे है, ये आपका इसमें दिया हुआ है क्वालिफिकेशन और कुल पद है इसमें तीन। दोस्तों ग्यारहवें नंबर पर जो पोस्ट आती है वो है उत्तर प्रदेश कृषि सेवा समूह है, चौवन सौ ग्रेड पे की पोस्ट है, ये क्वालिफिकेशन है और ये इसमें कुल दो पद हैं। बारहवें नंबर पर पोस्ट आती है अभिगिहित सॉरी अभिहित अधिकारी, खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन विभाग, चौवन सौ ग्रेड पे की पोस्ट है और इसमें कुल दो पद हैं, ठीक है। जिला उद्यान अधिकारी ये पोस्ट है, इसमें कुल चार पोस्ट हैं। और दोस्तों इसमें एक बात और है, इसमें जो बीएससी कृषि मांगा गया है, ठीक है, जो कृषि वाला बच्चा है वही इसमें अप्लाई कर सकता है। नंबर चौदह पे आती है विस्तार सेवा अधिकारी, चौवन सौ ग्रेड पे की पोस्ट है, ये क्वालिफिकेशन है। इसमें दोस्तों विज्ञान स्नातक मांगा गया है, ठीक है, साइंस से स्नातक होना चाहिए और इसमें कुल एक पोस्ट है। दोस्तों अगली पोस्ट है नायब तहसीलदार, इसमें बयालीस सौ ग्रेड पे की जॉब है और आपका डेढ़ सौ इसमें कुल पोस्ट है। नंबर सोलह पे आती है उपकारपाल, कारागार प्रशासन एवं सुधार सेवाएं, वेतनमान है छियालीस सौ और आपका लेवल सेवन में आती है और भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि। इसमें दोस्तों सिंपल ग्रेजुएशन मांगा गया है इस पोस्ट में, सिंपल ग्रेजुएशन, कुल छिहत्तर इसमें पद हैं।
नंबर सत्रह पे आती है कर निर्धारण अधिकारी, नगर विकास अनुभाग, चौवन सौ ग्रेड पे है और बारह इसमें कुल पोस्ट हैं। दोस्तों पीसीएस की परीक्षा है और आप जानते हैं कि पीसीएस की परीक्षा में सारे के सारे पद अपने आप में एक वैल्यू रखते हैं और सारे के सारे पोस्ट एकदम धांसू पोस्ट हैं, सारी की सारी, बिल्कुल राजाओं वाली पोस्ट है सारी, ठीक है, कोई सी भी अगर आपको मिल जाती है तो। नंबर 18 पर आती है लेखा एवं संप्रेक्षा अधिकारी मंडी परिषद, चौवन सौ ग्रेड पे की पोस्ट है और इसमें कुल सोलह पद हैं। नंबर 19 पर आती है विपणन अधिकारी है, एक पद इसमें। नंबर 20 पर आती है विधि अधिकारी मंडी परिषद, चौवन सौ ग्रेड पे है, ये भी एक पद है। 21 पर आती है विधि अधिकारी, 22 पद हैं इसमें, ठीक है दोस्तों। नंबर 22 पर आती है विधि अधिकारी भूतत्व एवं खनिकर्म अनुभाग, ये क्वालिफिकेशन है, इसमें कुल एक पद है। और नंबर 23 पर आती है ज्येष्ठ गन्ना विकास निरीक्षक, सीनियर शुगर डेवलपमेंट इंस्पेक्टर, छियालीस सौ ग्रेड पे है और ये इसमें दोस्तों मांगा गया है कृषि विज्ञान में स्नातकोत्तर उपाधि, मतलब आपका मास्टर डिग्री हो कृषि में, तथा कंप्यूटर संचालन में ट्रिपल सी प्रमाण पत्र, ठीक है, ट्रिपल सी इसमें मांगा गया है। ट्रिपल सी की पोस्ट है, बारह इसमें कुल पद हैं। और नंबर चौबीस पर आती है पशु चिकित्सा एवं कल्याण अधिकारी और आपका ये चौदह पद है इसमें। दोस्तों इसमें कुछ है विशेष चयन वाली पोस्ट, जिसमें कुछ विशेष क्वालिफिकेशन है। इसमें पहली पोस्ट है ये खाद्य सुरक्षा अधिकारी, खाद्य सुरक्षा औषधि विभाग, कुल इसमें नौ पद हैं, ठीक है दोस्तों। ये आपका हो गया पूरा ब्यौरा, ठीक है। तो इस बार पीसीएस 2019 की जो परीक्षा है, जिसका अभी साक्षात्कार कार्यक्रम जारी हुआ है, इसमें कुल छब्बीस नहीं पच्चीस प्रकार के इसमें कुल पद हैं, ठीक है। इसमें कुल 25 प्रकार के पद हैं पीसीएस 2019 की परीक्षा में, जिसका साक्षात्कार शुरू होने वाला है 28 जनवरी से। दोस्तों किसी भी पोस्ट के बारे में अगर आपको मुझसे कोई जानकारी प्राप्त करनी है या इस परीक्षा के बारे में कुछ पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों इसमें कुछ पोस्ट ऐसी भी हैं जिसमें एक वो मांगा गया है फिजिकल जो स्टैंडर्ड है वो मांगा गया है, और ये पोस्ट है आपका उपकार्यपाल की, जिसमें मांगा गया है शारीरिक मापदंड। और इसमें जो है पुरुष अभ्यर्थियों के लिए तो हाइट है 168 सेंटीमीटर है, और इसमें जो सीने का फुलाव है 81.3 सेंटीमीटर है, ठीक है। और महिलाओं के लिए जो उसमें हाइट है 152 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो इसमें जो है, और हाँ इसमें एक बात और है, जो अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थी की दशा में ये पुरुष की हाइट ये है और महिला की हाइट ये है, ठीक है दोस्तों। तो ये जो है पूरा ब्यौरा है आपका पीसीएस 2019 की परीक्षा का।
जो भी बच्चे आने वाले टाइम में, चाहे 2021 में चाहे 2022 में पीसीएस की परीक्षा देने वाले हैं, उनके लिए ये बहुत ही नॉलेजेबल है। ये आप वीडियो देख सकते हैं किस पोस्ट में क्या क्वालिफिकेशन मांगी जाती है और आप इसी के हिसाब से तैयारी कर सकते हैं या फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं या अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं, जिससे आपको अपने अंदर एक जुनून की भावना भी जागती है ऐसी वीडियो को देखकर और ऐसे जो पोस्ट हैं उनको देखकर। और आपने देखा भी होगा, सारी ही बहुत बेहतरीन पोस्ट हैं, सारी पोस्ट अपने आप में एक दावा करती हैं, एक धांसू पोस्ट है सारी की सारी, ठीक है। 25 की 25 पोस्ट बहुत ही बेहतरीन है, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया पीसीएस 2019 के बारे में और इनकी पोस्ट का ब्यौरा। और आपको एक बात मैं और बता दूं, जो मैंने आपको 25 की 25 पोस्ट बताई हैं, हर बार पीसीएस की परीक्षा में पोस्ट इसी टाइप की रहती हैं, ठीक है। चाहे वो खंड विकास अधिकारी हो, नायब तहसीलदार हो और आपका एसडीएम हो, डीएसपी वगैरह, सभी पोस्टें हर पीसीएस में ये रहती हैं। 25 की 25 पोस्टें आपको देखने को मिलेंगी हर साल। दो चार एक दो चेंज होते हैं, या तो इसमें एक दो पोस्ट बढ़ जाएंगी या एक दो कम हो जाएंगी, लेकिन बेसिक रूप से आपको ये 25 की 25 पोस्ट हर साल देखने को मिलेंगी, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया आपका इस पीसीएस का ऑफिशियल नोटिस और ये पोस्ट के बारे में जानकारी। तो ठीक है दोस्तों, यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और ऐसे ही और नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को शेयर कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।